हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन केमिस्ट्री में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं यूनिट वन सॉलिड स्टेट के एक कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में भी है, ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में हो सकता है कि इनके बेस पर क्वेश्चन आ जाए या क्वेश्चन बन जाए, है ना। क्वेश्चन फर्स्ट लिखा है कि साधारण नमक कभी-कभी रंगहीन के स्थान पर पीला दिखाई देता है, तो क्या कारण है देख लेते हैं। लिखा है कि साधारण नमक में धातु आधिक्य त्रुटि के कारण ऋणायन Cl माइनस अपने जालक बिंदु से विलुप्त हो जाता है, है ना। अब देखिए, साधारण नमक, आपको फॉर्मूला तो याद होना चाहिए, साधारण नमक का NaCl, है ना, NaCl या सोडियम क्लोराइड जो होता है इसे साधारण नमक कहा जाता है, है ना। तो जो, अ, सोडियम क्लोराइड है या साधारण नमक है, ये इसमें क्या होता है, धातु आधिक्य दोष के कारण। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो NaCl है ये दो भागों में वियोजित हो जाता है, Na प्लस और Cl माइनस, ये आपको पता होना चाहिए, है ना, और आई थिंक सभी को पता होगा भी, है ना। तो NaCl Na पॉजिटिव देता है और साथ में Cl नेगेटिव देता है। अब यहाँ पर ये जो केटायन है और ये जो एनायन है, हमें पता होना चाहिए कि जो Cl माइनस है ये धातु नहीं है, है ना, जबकि Na जो पॉजिटिव है ये क्या है, एक धातु है, एक मेटल है, है ना, क्षारीय धातु है कहते हैं इन्हें, ठीक है। तो ये क्या है, एक मेटल है या एक धातु है। सोडियम क्या है, धातु है, है ना। तो जो धातु है Na पॉजिटिव यानी कि आयन है ये, लेकिन सोडियम जो होता है, है ना, इसको हम मेटल नहीं कह सक-, कह सकते हैं, इसको आयन कह सकते हैं हम, है ना। लेकिन जो Na है ये क्या है, ये तो एक मेटल है, है ना, हमें पता है कि सोडियम जो है वो एक धातु है। तो जो धातु आधिक्य त्रुटि के कारण, है ना, अब आधिक्य का मतलब क्या होता है, ज्यादा मात्रा में, है ना, त्रुटि यानी कि दोष, तो धातु यानी कि सोडियम, आधिक्य यानी कि अधिकता, किसकी अधिकता, धातु की अधिकता यानी कि सोडियम की अधिकता के कारण जो दोष उत्पन्न हो रहा है उसे धातु आधिक्य दोष कहते हैं या धातु आधिक्य त्रुटि कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट लाइन है कि साधारण नमक में धातु आधिक्य त्रुटि के कारण ऋणायन Cl माइनस अपने जालक बिंदु से विलुप्त हो जाता है। कहने का मतलब यह है कि जब सोडियम अधिक मात्रा में हो जाएगा तो क्लोरीन अपने आप कम हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हुआ आपको, है ना। तो यही लिखा है कि स-, साधारण नमक में धातु आधिक्य त्रुटि के कारण यानी कि सोडियम ज्यादा मात्रा में हो गया तो इसने Cl माइनस को बाहर कर दिया, ठीक। तो धातु आधिक्य त्रुटि के कारण ऋणायन Cl माइनस अपने जालक बिंदु से विलुप्त हो जाता है, लेकिन वहां पर एक इलेक्ट्रॉन छोड़ जाता है, है ना। जो जालक बिंदु है NaCl का, है ना, जो Na और Cl है, Na के चारों तरफ Cl होगा, Cl के चारों तरफ Na होगा, इस तरह से NaCl क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता है, आपको पता होना चाहिए ये, ठीक है। तो जो NaCl है इसमें धातु अधिक की त्रुटि के कारण जो Cl माइनस है ये क्रिस्टल से बाहर हो जाता है, लेकिन क्या करता है कि अपने जो, अ, नियत जालक बिंदु है, है ना, जिस स्थान पर Cl माइनस है वहां से तो बाहर हुआ है लेकिन एक इलेक्ट्रॉन को वहीं पर छोड़कर चला जाता है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन को, तो एक इलेक्ट्रॉन वहां पर छोड़ जाता है, जिससे क्रिस्टल विद्युत उदासीन रहता है, है ना। उसकी जो विद्युत उदासीनता है वो बिगड़ती नहीं है, है ना, जो विद्युत उदासीनता है वो एज इट इज बनी रहती है, है ना। तो जिससे क्या होता है, क्रिस्टल विद्युत उदासीन बना रहता है। ऋणायन के रिक्त स्थान पर एक छिद्र बन जाता है, है ना। जो ऋण आयन सी एल माइनस था वो जैसे ही क्रिस्टल से बाहर हुआ, एक इलेक्ट्रॉन उसने छोड़ दिया वहां पर, तो जो ऋणायन बाहर हुआ है उसके बाहर होने की वजह से एक छिद्र, एक होल बन जाता है वहां पर। जो सी एल माइनस जिस जगह पर था वहां पर एक छिद्र बन जाता है, एक होल बन जाता है। इस छिद्र को क्या कहते हैं, एफ केंद्र कहते हैं। हमने पढ़ रखा है ये, है ना। और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, एफ सेंटर वाला जो वीडियो है आपको देखने को मिल जाएगा, वहां पर जाइए, आप उसे अच्छे से देख सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं उसकी, ठीक है। यहाँ पर अभी मैं बताने जाऊँगा तो बहुत लंबा खींचा चला जाएगा वीडियो, इसलिए यहाँ पर सिर्फ इतना ही काफ़ी है मेरे हिसाब से, ठीक है। चलिए, तो आपको अगर डीपली पढ़ना है तो आप जाइए ना, बिल्कुल बाकायदा आप वहाँ पर जाएंगे, देखेंगे, आप अच्छे से क्लियर कर पाएंगे, ये आपसे मेरा वादा है, ठीक है। चलिए, तो एक छिद्र बन जाता है जहां पर एक इलेक्ट्रॉन वो छोड़ गया था सी एल माइनस वहां पर, तो इस छिद्र को क्या कहते हैं, एफ केंद्र कहते हैं। और हमने पढ़ा है कि एफ केंद्र क्या करता है, क्रिस्टल, किसी भी क्रिस्टल को रंग प्रदान करने का कार्य करता है, है ना। एफ, एफ केंद्र या एफ सेंटर क्या कार्य करता है, क्रिस्टल को रंग प्रदान करने का कार्य करता है। और यहाँ पर अगर ऐसा भी देखें तो एक इलेक्ट्रॉन वहां पर छोड़ गया है, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जब उन पर दृश्य प्रकाश पड़ता है, विजिबल लाइट पड़ता है, तो वो उसे अवशोषित कर लेते हैं और उसका जो पूरक कलर होता है, पूरक रंग होता है, कॉम्प्लीमेंट्री जो कलर होता है, वो उसको रंगीन प्रकाश के रूप में वापस से बिखेर देते हैं, उत्सर्जित कर देते हैं, ठीक है। तो इसी कारण लिखा है आगे कि यही, यही कारण है कि साधारण नमक रंगहीन के स्थान पर कभी-कभी पीला दिखाई देता है, ठीक है। जो कॉम्प्लीमेंट्री कलर होगा वही उत्सर्जित करेगा, ठीक है, क्लियर हुआ। तो साधारण नमक रंगहीन के स्थान पर कभी-कभी पीला क्यों दिखाई देता है, तो इसका रीजन ये है कि साधारण नमक में धातु आधिक्य त्रुटि के कारण सोडियम अधिक मात्रा में है जबकि क्लोरीन जो है वो कम मात्रा में हो जाता है, ठीक है। तो धातु आधिक्य त्रुटि के कारण जो सी एल माइनस है अपने नियत जालक बिंदु से, अपना जो फिक्स जो जालक बिंदु है वहां से हट जाता है, बाहर हो जाता है, क्रिस्टल से विलुप्त हो जाता है, जिससे क्या होता है कि वहां पर एक इलेक्ट्रॉन छोड़ जाता है। जैसे ही वो क्रिस्टल, अ, विलुप्त हुआ क्रिस्टल से, तो वहां पर एक इलेक्ट्रॉन छोड़ जाता है और एक इलेक्ट्रॉन छोड़ने के कारण जो, अ, क्रिस्टल है उसकी विद्युत उदासीनता बनी रहती है और जो ऋणायन के रिक्त स्थान पर एक छिद्र बनता है, उसे एफ केंद्र कहते हैं, है ना। जो क्रिस्टल से बाहर हुआ है सी एल माइनस, जो ऋणायन बाहर हुआ है एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ करके, तो उस स्थान पर एक छिद्र बन जाता है, एक होल बन जाता है, जिसे एफ केंद्र या एफ सेंटर कहते हैं। और एफ सेंटर का कार्य होता है किसी भी क्रिस्टल को रंग प्रदान करना। लिखा है यहाँ पर, है ना, एफ क्रिस्टल, एफ केंद्र का क्या, क्या कार्य होता है, किसी क्रिस्टल को रंग प्रदान करना। देखिए हाईलाइट किया है मैंने, विशेष ध्यान देना है जिस पर मैंने हाईलाइट किया है, ठीक है। अगर एग्जाम में भी आप हाईलाइट करके लिखेंगे जो इंपॉर्टेंट बात है उस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो उसे अगर आपने हाईलाइट किया है तो एग्जामिनर की जो नज़र है वहाँ पर जाएगी और वो भी मतलब आपकी कॉपी देख के खुश हो जाएगा, आपको पूरे नंबर मिलने वाले हैं वहाँ पर, ठीक है। नंबर ऐसे भी मिलेंगे, लेकिन एक होता है कि आपका इंप्रेशन किस तरह से है, ठीक है। तो जो एफ केंद्र है इसका कार्य क्या होता है कि किसी भी क्रिस्टल को रंग प्रदान करना, और यही कारण है कि जो साधारण नमक NaCl होता है, है ना, सोडियम क्लोराइड, वो रंगहीन के स्थान पर कभी-कभी पीला दिखाई देता है। तो आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन जो आज का, आज के वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है वो आई थिंक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अब सेकंड जो हेडिंग है, सेकंड जो टॉपिक है आज का, वो है समन्वयन संख्या। ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना, ध्यान दीजिए। लिखा है कि किसी क्रिस्टल में कोई अणु, परमाणु या आयन अपने आसपास के जितने भी अणुओं, परमाणुओं या आयनों द्वारा घिरा होता है, उसे उसकी समन्वयन, उसे उसकी उपसहसंयोजन संख्या या समन्वयन संख्या कहते हैं। इंग्लिश में इसे कहा जाता है कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है। सिंपल सी डेफिनेशन है उपसहसंयोजन संख्या या समन्वयन संख्या की, कि जो क्रिस्टल है, है ना, क्रिस्टल हमने बनाया था, जो क्रिस्टल है वो हमने बनाया था, तो इस तरह से हमने क्रिस्टल बनाए थे। कोई भी एक मान लेते हैं कि कोई भी अणु, परमाणु या आयन है, ये मान लेते हैं कि ये जितने भी अणुओं, परमाणुओं या आयनों या कह दे कि जालक बिंदुओं से घिरा है या जुड़ा हुआ है, है ना, संबंधित है जितने भी जालक बिंदुओं से, तो ये इस जालक बिंदु की या इस अणु की या इस परमाणु की या इस आयन की क्या हो जाएगी, कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगी, या इसे समन्वयन संख्या भी कहते हैं, ठीक है। अगर इस बिंदु की बात करें, इस जालक बिंदु की, तो ये कितने जालक बिंदुओं से घिरा हुआ है, देखिए एक, दो, तीन और चार, चार जालक बिंदुओं से घिरा हुआ है, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सी डेफिनेशन है कि जो जालक बिंदु है या कोई अणु या परमाणु या आयन जो क्रिस्टल में उपस्थित है, वो कितने अणुओं, कितने परमाणुओं या कितने आयनों के द्वारा घिरा हुआ है, या उसके निकटवर्ती कितने अणु, परमाणु या आयन है। जो निकटवर्ती अणु, परमाणु या आयनों की संख्या है वही उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाएगी, वही उसकी उपसहसंयोजन संख्या कहलाएगी। बस इतना सा लिखना है। फिर एग्जाम्पल दे देना है। लिखा है अपन ने कि यूनिट सेल है ना, यूनिट सेल इकाई कोशिका, जो एससीसी होता है, सिंपल क्यूबिक सेल है ना, सरल घनीय कोशिका, ठीक है, तो सरल घनी कोशिका या एससीसी में, एससीसी में एक परमाणु जो होता है वो छह अन्य परमाणुओं से घिरा हुआ होता है, इसलिए एससीसी में जो समन्वयन संख्या होती है वो छह होती है। क्लियर है। सेकंड लिखा है बीसीसी, बॉडी सेंटर्ड सेल। ठीक है, body centred cell, full form बता रहा हूं, बॉडी सेंटर्ड सेल। तो इसमें जो समन्वयन संख्या होती है वो आठ होती है, यानी कि बीसीसी में एक जो अणु परमाणु या आयन है वो कितने बिंदुओं से, कितने अणु, कितने परमाणु या कितने आयनों से घिरा होता है? आठ। आठ जालक बिंदुओं से घिरा होता है, आठ अणु परमाणु या आयनों से घिरा होता है, इसलिए इसकी समन्वयन संख्या हो जाएगी आठ बीसीसी में। ठीक, इसी तरह से FCC full form face centred cell, ठीक है, फलक केंद्रित कोशिका। ठीक, तो इसकी समन्वयन संख्या बारह होती है, यानी कि एफसीसी में एक अणु परमाणु या आयन बारह अन्य अणुओं परमाणुओं या आयनों से घिरा हुआ होता है। क्लियर हुआ? बी एससीसी में समन्वयन संख्या छः, बीसीसी में समन्वयन संख्या आठ और एफसीसी में समन्वयन संख्या बारह होती है, है ना। यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया मैंने, जो डायग्राम मैंने आपके लिए बनाया है, उससे आई थिंक आपको और अच्छे से बेहतरीन तरीके से क्लियर हो चुका है। तो आई थिंक दोनों ही क्वेश्चन, समन्वयन संख्या या उपसहसंयोजन संख्या या कह दे कि कोऑर्डिनेशन नंबर, ये भी अच्छे से क्लियर हो चुका है आई थिंक आपको। और साधारण नमक रंगहीन के स्थान पर कभी-कभी पीला दिखाई देता है, तो इसका रीज़न क्या है, एक एक वर्ड एक एक लाइन मैंने आपको अच्छे से क्लियर करवाई है। इतनी मेहनत मैं आपके लिए कर रहा हूँ, प्लीज़ गाइज वीडियो देखने के बाद एक लाइक तो आपका बनता ही है, तो प्लीज़ वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आकर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।